नमस्कार आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का Daily Round-up शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। असम में एक बूथ पर मतदाता सूची में सिर्फ 90 नाम, वोट पड़े 171। नौकरी, स्वास्थ्य की मांग, हिंदू मुसलमान नहीं चाहती असम की जनता। जस्टिस एनवी रमन्ना नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नियुक्त हुए। कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में करीब संतानवे हजार नए मामले, 446 मरीजों की मौत। असम में चल रहे विधानसभा चुनाव में आज तीसरे और आखिरी चरण का मतदान हुआ। इससे पहले असम के दीमा हसाओ जिले में एक मतदान केंद्र पर बड़ी अनियमितता का खुलासा हुआ। यहां सिर्फ 90 मतदाता पंजीकृत हैं, लेकिन कुल 171 वोट पड़े हैं। सोमवार को एक अधिकारी ने बताया कि यह मतदान केंद्र हाफलोंग विधानसभा क्षेत्र में है। इस जगह दूसरे चरण में 1 अप्रैल को वोटिंग हुई थी। हाफलोंग में 74% मतदान हुआ था। इस घटना के सामने आने के बाद जिला निर्वाचन अधिकारी ने मतदान केंद्र के 5 चुनाव अधिकारियों को सस्पेंड करके यहां दोबारा मतदान कराने का प्रस्ताव रखा है। यह मतदान केंद्र खोटलीर एलपी स्कूल के 107 ए में था। हालांकि इस मतदान केंद्र पर दोबारा चुनाव कराने के लिए अभी आधिकारिक आदेश जारी नहीं किया गया है। दीमा हसाओ के पुलिस उपायुक्त सह जिला निर्वाचन अधिकारी की ओर से निलंबन आदेश 2 अप्रैल को जारी किया गया था, लेकिन यह मामला सोमवार को प्रकाश में आया। काम में लापरवाही के लिए चुनाव आयोग ने एस लाहुंग, प्रहलाद सी रॉय, परमेश्वर चारगं-, चारंगसा, स्वराज क्रांति दास और एल थिक को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया। अब जो ग्राउंड रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं उसमें वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह ने NewsClick के टीम के साथ गुवाहाटी में मतदाताओं से की बातचीत। सबने हिंदू मुस्लिम को बांटने की भाजपा की कोशिशों को नकारा। साथ ही भाजपा से युवाओं की नाराजगी भी साफ नजर आई है। आइए देखते हैं।
2011 सेंसस के हिसाब से दो, पच्चीस लाख यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट है, तो वो तो अभी काफ़ी बढ़ चुका है, तो उस पर क्या काम हो रहा है? लघु उद्योग पे क्या काम हो रहा है? या फिर गवर्नमेंट जॉब्स इतने सारे वैकेंसीज खाली है, पुलिस डिपार्टमेंट में सारी वैकेंसीज खाली है, बहुत सारे खाली है वैकेंसी यहाँ पे। आप देख लो, रेशियो मिला लो यहाँ पे किसी भी स्टेट का पॉपुलेशन के हिसाब से हर डिपार्टमेंट में खाली पड़ा हुआ है, वहाँ पे भर्तियाँ हो नहीं रही है।
एक बार हम आपके ज़रिए से बोलना चाहते हैं कि मोदी बोल रहे हैं कि रोज़गार नहीं तो पोकरा बेचो, तो हम लोग को, हम जैसे कि पढ़ाई कर रहे हैं वो किस लिए काम आएगा? हम लोग को जैसे कि आपका फ्यूचर में कुछ करना है तो हम लोग को पहले वो रोज़गार देना है ना।
हम लोग को रोज़गार चाहिए। ये हम लोग को नहीं तो आपका बीए किया, एमएससी किया, बीएससी किया, तो उसका लिए फ़ायदा क्या है? पोकरा बेच के ये को काम होगा क्या? वही तो बात हो गया है।
यहाँ पाँच साल से भाजपा की सरकार है, क्या किया उन्होंने?
क्या किया? सब कुछ बेच डाला। आपका जो भी तेल खाते वो भी बेच डाला, उसके बाद रेलवे भी वो भी गया। अभी थोड़ा थोड़ा करके सब कुछ बेच रहा है, और क्या हो। बीजेपी से को अब कुछ उम्मीद नहीं हो सकता है। सरकार हम लोगों का अभी परिवर्तन होगा, मतलब हम लोग का जो यूथ जनरेशन है वो चेंज हो जाएगा।
ये असम में ही नहीं, किसी भी राज्य का मुद्दा तो शिक्षा स्वास्थ्य होना चाहिए, ठीक है, और यहाँ पे भी वही मुद्दा है, ठीक है।
हम्म हम्म
अभी शिक्षा जो है वो सरकारी शिक्षा बहुत ही ख़राब है, ठीक है, वहाँ पे किसी भी तरह का कोई ध्यान दिया नहीं गया है। एक एक प्राइमरी स्कूल में एक पाँचवीं कक्षा तक का क्लासेस हैं, लेकिन टीचर्स दो टीचर्स हैं, एक टीचर्स हैं, ठीक है, लगभग more than thirty thousand primary school है असम में, लेकिन टीचर्स की बहुत ज़्यादा अभाव है, तो उस पर तो कोई ध्यान दिया जा नहीं रहा है।
हम्म हम्म हम्म। कितना बाइक का पैसा लगता है?
बाइक और पैसेंजर का सेवन रुपीज़।
ओनली?
हाँ और हाँ हाँ वही।
अच्छा, तो बाय रोड जाएंगी तो कितना टाइम लगता है? ज़्यादा लगता है?
रोड से जाएगा तो हाँ ज़्यादा टाइम लगेगा। आ,
यंग क्या सोच रहा है, एम्प्लॉयमेंट मिला है, क्या स्थिति है?
मिला है कुछ लोगों को मिला है कुछ लोगों को नहीं मिला है।
हम्म सबको नहीं मिला है।
ऐसा ही है। सबको नहीं मिला।
कि अपर असम में तो पूरा इस बार काफ़ी चेंज हो चुका है। पहला राउंड का वोटिंग में तो बहुत मुश्किल है बीजेपी के लिए असम में, अपर असम में, ठीक है।
हम्म
और लोअर असम में भी अभी जो नए दो पार्टी आई, अखिल गोगोई जी का जो पार्टी है या लुरिनज्योति जी का जो पार्टी है, ये बहुत बड़ा प्रभाव डाल रहा है। तो ये प्रभाव तो पड़ने वाला है, क्योंकि लोगों को शिक्षा में काम नहीं हुआ है, यहाँ के लोगों को स्वास्थ्य में सही से काम नहीं हुआ है, रोड कंस्ट्रक्शन में बहुत सारा समस्या है, और जो अब बाकी जो एम्प्लॉयमेंट जो सबसे बड़ी इशू होती है असम के लिए या कोई भी राज्य के लिए, वो बहुत बड़ा इशू है यहाँ पे। तो
एक चीज़, मोदी जी ने बंगाल जाके कहा कि वो दो करोड़ नौकरी देंगे। असम में पाँच साल पहले कहा गया था हर एक को नौकरी मिलेगी। कैसे आप आप शिक्षित हैं, आप इस पे बहुत आ, बात करते हैं, ये सारी चीज़ें आप कैसे देखते हैं? कैसे वो दो करोड़ नौकरियां दे देंगे, देश में नौकरियां हुई नहीं?
नहीं, अस, अ, मतलब एक जुमला है, वो भी एक जुमला है, पहले भी बहुत सारा जुमला दे चुका है और फिर से एक और जुमला है। तो पहले वाला कोई वादा पूरा करो तब तो नया वादा करने में अच्छा लगता है। आपका पहले वाला वादा तो कर, आप फुलफिल करते नहीं हो, फिर एक नया वादा कर देते हो।
अभी डेवलपमेंट हो रहा है। तो पहले हम जब जब आए थे 2014 में बहुत बुरा हाल था नॉर्थ गुवाहाटी का। अभी तो ऑलमोस्ट एटी परसेंट सब रोड्स हो गया है। रोड वगैरह एकदम अभी नॉर्थ गुवाहाटी बहुत ही डेवलप हो रहा है पहले से, माने फोर्टीन से अभी बहुत हुआ है।
अच्छा।
उसका हेल्थ पर बस थोड़ा सा पीछे है।
हम्म।
जो जैसा मेडिसिन के लिए जाते हैं पेशेंट तो उन लोगों को कुछ भी नहीं मिलता प्रेस्क्रिप्शन से सिवा। तो सरकार से कुछ भी तो उन लोगों में इतना दूर दूर से आता है मेडिकेशन, ओनली प्रेस्क्रिप्शन के लिए नहीं है, प्रेस्क्रिप्शन मिल जाता है उन लोगों को, जो रियली मेडिसिन चाहिए उन लोग को नहीं मिलता, इतना दूर से आता है, फिर मेडिसिन खरीदना उन लोग कहते थोड़ा सबके लिए नहीं, कुछ लोगों के लिए तकलीफ होता है, तो सरकार वो तकलीफ समझ रहे तो अच्छा। टाउन में सब एटी परसेंट बीजेपी बीजेपी बोल रहे हैं, लेकिन इंटीरियर में टी गार्डन वाले बहुत ज़्यादा बीजेपी से खुश नहीं है, तो जो लोग अब टी गार्डन वाला वगैरह थोड़ा सा नाराज़ हो रहे थे, मतलब बीजेपी उन लोग के लिए कुछ नहीं किया, उन लोग को पे इंक्रीज नहीं किया, उनको पे बहुत ही कम है, ऐसे उन लोगों का कहना है।
हम्म
और जो भी है मतलब compare to other daily wages जो है उन लोगों पाते हैं वो नॉर्मल डेली वेज से बहुत ही कम है उन लोगों का।
हम्म। क्या काम करते हैं आप?
हम तो दुकानदार है। और अभी तो बीजेपी में बीजेपी ज़्यादा सीट नहीं मिलेगा, लेकिन कांग्रेस को, यूडीएफ को और जो आम आम आदमी पार्टी का यही क्यों मिलेगा ज़्यादा, क्योंकि बीजेपी बीजेपी ने अच्छा नहीं काम किया। बीजेपी ने अच्छा अच्छा काम नहीं किया। हमारा हम तो ग्रेजुएट है, अभी हम दुकान दुकान चला रहा है, हम सब्जी व्यापार और फल मूल यही काम करते हैं। हम दो हज़ार चौदह से ग्रेजुएट किया है, लेकिन अभी तक कुछ नौकरी वोकरी कुछ नहीं है, लेकिन खुद को ये करना पड़ेगा।
अपना खुद आप आप ही ले जाते हैं यहाँ से।
हाँ हाँ हाँ।
ये जो चुनाव हो रहा है, ये चुनाव सिर्फ पोलराइजेशन पर ही चुनाव हो रहा है। कोई कुछ भी कहें, बाहर में कुछ भी कहें, लेकिन बात यही है जी, पोलराइजेशन जितना करें दोनों तरफ से ये पोलराइजेशन की कोशिश किया जा सक किया जा रहा है। तो इसमें देखिए, इसमें देश का कोई भला नहीं होने वाला है। जिस तरह से अभी चुनाव के उम्मीदवार खड़े किए गए गए हैं, उम्मीदवार का जो चरित्र है, जो समाज में उनका स्थिति है, वो देख के या बीजेपी हो या कांग्रेस हो या कोई दल हो, इसका जि, जिस उम्मीदवार को इन लोगों ने खड़ा किया है, इससे साफ जाहिर है कि किसी ने जनता के बारे में नहीं सोच रहे हैं।
असम में सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या यहाँ पर का यानी नागरिकता संशोधन कानून एक निर्णायक तत्व रहेगा कि नहीं रहेगा। यहाँ पर शिक्षा और नौकरी का जो वादा था वह एक बड़ा मुद्दा रहेगा, या जो इंडिविजुअल लीडर्स हैं वो अपना करिश्मा दिखाएंगे। हम इस समय खड़े हैं एक फेरी में। यह फेरी गुवाहाटी को उत्तर गुवाहाटी से जोड़ती है। इसमें बड़ी संख्या में लोग रोज आते हैं। बहुत ही कम किराया है इसका। यहाँ पर इस इलाके में हेमंत बिस्वा का नाम है। वे बात हेमंत बिस्वा की ज़रूर करते हैं, लेकिन साथ ही यह भी दोहराते हैं कि असम में हिंदू मुसलमान नफरत का कार्ड चलना मुश्किल है। वे नहीं चाहते कि कोई भी इस राज्य से बाहर जाए।
यह सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह इस समय आसाम की राजनीति में है कि एक तरफ यहाँ का जो मतदाता है वह नफरत के पक्ष में नहीं खड़ा, लेकिन जो उनके नेता हैं वह नफरत की बात करते हैं। ऐसे में असम किस तरफ रुख करेगा, क्या बदलाव आएगा या जो काम रहा है दूसरे ढंग का उसके पक्ष में लोग खड़े होंगे, यह इस समय ब्रह्मपुत्र पे खड़े होकर शायद यहाँ का मतदाता स्पष्ट रूप से कह रहा है।
हमारी तीसरी खबर में हम बात करेंगे न्यायमूर्ति एनवी रमन्ना की, जो देश के अगले मुख्य न्यायाधीश होंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इनके नाम पर मंजूरी दे दी है। बता दें कि मौजूदा मुख्य न्यायाधीश AS Bobde ने अपने उत्तराधिकारी के तौर पर न्यायमूर्ति एनवी रमन्ना के नाम की सिफारिश की थी। सीजेआई AS Bobde 23 अप्रैल को रिटायर हो रहे हैं और 24 अप्रैल को न्यायमूर्ति एनवी रमन्ना अगले सीजेआई के तौर पर शपथ लेंगे। बता दें कि न्यायमूर्ति नाथुलपति वेंकट रमन्ना को साल 2014 में सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया गया था। हालांकि उनके कार्यकाल में दो साल से भी कम का वक्त बचा है, क्योंकि जस्टिस रमन्ना 26 अगस्त 2022 को रिटायर होने वाले हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 6 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के छियानवे हजार नौ सौ बयासी नए मामले सामने आए हैं और 446 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें 48% से ज़्यादा यानी सैंतालीस हज़ार दो सौ अट्ठासी नए मामले महाराष्ट्र से आए हैं। महाराष्ट्र के साथ साथ छत्तीसगढ़ और कर्नाटक में भी कोरोना की रफ्तार तेज हुई है। छत्तीसगढ़ में पिछले 24 घंटों में 7,302 नए मामले और कर्नाटक में पाँच हज़ार दो सौ उन्यासी नए मामले दर्ज किए गए हैं। हालांकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित पचास हज़ार एक सौ तिरालीस मरीजों को ठीक किया गया है, लेकिन एक्टिव मामलों में आज फिर से छियालीस हज़ार तीन सौ तिरानवे मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में अब कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ छब्बीस लाख छियासी हजार उनचास हो गई है, जिनमें से एक लाख पैंसठ हजार पाँच सौ सैंतालीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में रिकवरी रेट घटकर बयानबे दशमलव चार आठ फीसदी हो गया है, यानी कोरोना से पीड़ित कुल मरीजों में से एक करोड़ सत्रह लाख बत्तीस हजार दो सौ उन्यासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर छह दशमलव दो एक फीसदी यानी सात लाख अट्ठासी हजार दो सौ तेईस हो गई है। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।